क्या हम बच्चों को रोज़ डायपर पहना सकते हैं? क्या diapers बच्चों के लिए सेफ़ है? कितने घंटे बच्चों को दिन में diapers पहनाना चाहिए? क्या डायपर से बच्चों को diaper rash हो जाता है? अगर आप एक न्यू पेरेंट्स हैं एंड आपके मन में भी ये सारे सवाल हैं तो आज का वीडियो आपके लिए एकदम परफेक्ट है, क्योंकि आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ इन सारे ही सवालों का जवाब। Hi guys, what's up, I hope you all are doing great. Mommy talkies के एक और नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो जल्दी से खुद को इंट्रोड्यूस कर देती हूँ। हाय, मेरा नाम अमृता है और मैं वीडियोस बनाती हूँ baby के टिप्स पे, प्रोडक्ट्स में, मेरे पर्सनल व्लॉग पे एंड फैशन पे। वेल, होता क्या है जब हम बच्चों के लिए डायपर यूज़ करते हैं एंड एक्सीडेंटली uh, या फिर किसी भी रीज़न से बच्चों को diaper rash की प्रॉब्लम जो है वो शुरू हो जाती है, तो सबसे पहली चीज़ जो हमारे दिमाग में आती है कि हमने हमारे बच्चों के लिए डायपर यूज़ किया था तो ऑब्वियसली डायपर की वजह से ही उसको diaper rash जो है वो हुआ होगा, जो कि बहुत बड़ा मिथ है दोस्तों। डायपर की वजह से बच्चों को कभी भी diaper rash की प्रॉब्लम नहीं आती है। diaper rash की प्रॉब्लम आती है डायपर का सही तरीके से इस्तेमाल ना करने की वजह से, जो कि आज के डेट में भी बहुत सारे पेरेंट्स को नहीं पता होता है। अब सही तरीका होता क्या है, तो इसमें आपको सिर्फ छोटे छोटे ऐसे कुछ बातें हैं जिसका ध्यान रखना है ताकि बच्चों को diaper rash ना हो। Number one, select a right diaper for your baby. अब राइट diapers मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये है कि जब आप अपने बच्चों के लिए डायपर खरीदें तो आपको कुछ फीचर्स का ध्यान रखना है। नंबर वन, आप अपने बच्चों के लिए जेल बेस्ड डायपर यहाँ पे खरीदिए। जेल बेस्ड डायपर से होता क्या है, उसमें हाइड्रोजेल होता है जो कि diapers के अंदर जो भी पानी जाता है उसको वो फटाफट जेल में कन्वर्ट कर देता है। एंड जेल में कन्वर्ट करने से होता क्या है, वो पानी के फॉर्म में वापस से कन्वर्ट नहीं होता है, तो वो बाहर नहीं होता, डायपर बहुत टाइम तक गीला नहीं रहता है, जिससे होता क्या है बच्चों का स्किन जो है वो गीला नहीं होता है, अगेन बच्चों को diaper rash नहीं होता है। कुछ ऐसे diapers हैं जिसमें आप देखेंगे विटामिन ई की कोटिंग के साथ आता है, या फिर कुछ ऐसे diapers हैं जो कि एलोवेरा की कोटिंग के साथ भी आता है। अगेन आप वो भी diapers अपने बच्चों के लिए ले सकते हैं, बच्चों के ओवरऑल स्किन के लिए वो काफ़ी अच्छा फ़ायदेमंद रहता है। पॉइंट नंबर टू है कि आपको अपने बच्चों का डायपर जो है वो रेगुलरली चेंज करना है, बिना भूले चेंज करना है। दोस्तों यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है, जब बच्चों का स्किन गीला रह जाता है तो ही बच्चों को diaper rash की प्रॉब्लम जो है वो आती है। आप देखेंगे स्टार्टिंग के फेस में ही जब न्यू बॉर्न बच्चे होते हैं तो वो दिन में एटलीस्ट पंद्रह से सोलह बार भी कई बार बच्चे जो है वो सुसु कर लेते हैं, तो उनका जो स्किन है वो बहुत जल्दी जल्दी जो है वो गीला होने लगता है। तो उस गीलेपन में अगर आप डायपर में बच्चों को छोड़ देंगे तो ऑब्वियसली बच्चों को diaper rash की प्रॉब्लम जो है वो होगी। बच्चों का जो सुसु या पॉटी होता है वो काफ़ी एसिडिक होता है और एसिडिक बच्चों के स्किन के लिए अगेन बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको अपने बच्चों को जज करना है एंड अगर आपका baby बहुत जल्दी फ्रीक्वेंटली जो है वो पी करता है तो आपको जल्दी डायपर जो है वो चेंज करना होगा। एटलीस्ट आपको दो घंटे में एक बार या तीन घंटे में एक बार डायपर जो है वो चेंज करना है ताकि उनका जो स्किन है वो गीला ना रहे, उनको diaper rash की प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों आपने देखा होगा diaper rash की जो प्रॉब्लम होती है जनरली वो न्यू बॉर्न बच्चों में ज़्यादा पाई जाती है कंपेयर टू बिग बेबीज़। इसका रीज़न यही है कि जो न्यू बॉर्न बच्चे होते हैं उनका स्किन काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होता है, डेवलपिंग स्टेज पे होता है, काफ़ी you know पतला होता है कंपेयर टू बिग बेबीज़।
एंड इसलिए उनको diaper rash की प्रॉब्लम जल्दी आती है again compare to big babies. तो यहाँ पे आपको डायपर जो है वो रेगुलरली चेंज करना है। पॉइंट नंबर थ्री भी इक्वली इंपॉर्टेंट है कि आपको अपने हाथों को भी धोना है, अपने हाथों को भी सैनिटाइज करना है बच्चों का डायपर चेंज करने से पहले। कई बार क्या होता है ना, हम किचन में काम कर रहे होते हैं या फिर हम कोई भी और काम कर रहे होते हैं एंड सडनली हम रियलाइज़ करते हैं कि हाँ हमारी baby ने तो सुसु पॉटी किया है और हम आकर के क्लीन करना शुरू कर देते हैं या डायपर चेंज करना शुरू कर देते हैं। But at the same time हम ये रियलाइज़ नहीं करते हैं कि हो सकता है कि हमारे हाथों का जो जर्म्स हो वो बच्चों में ट्रांसफ़र हो जाए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको हाथों को क्लीन करना है या फिर अगर आप वॉश नहीं कर सकते तो आप सैनिटाइज कर लीजिए, उसके बाद आप अपने बच्चों का डायपर जो है वो चेंज कीजिए ताकि अगेन आपके हाथों से एटलीस्ट बैक्टीरिया जो है वो बच्चों में ट्रांसफ़र ना हो। पॉइंट नंबर फोर है कि जब आप अपने बच्चों का डायपर एरिया को क्लीन करें तो जितना पॉसिबल है, मतलब जितना भी आप कर सकें, आप पानी से अपने बच्चों का डायपर एरिया जो है वो क्लीन करें। एंड अगर हो सकता है तो लूक वार्म वाटर से आप अपने बच्चों का डायपर एरिया जो है वो क्लीन करें, जिससे होता क्या है हाइजीन यहाँ पे मेंटेन रहती है। वेल, आप चाहें तो कॉटन भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो वाइप्स भी यूज़ कर सकते हैं, but then again wipes and cottons इतनी अच्छी तरीके से क्लीन नहीं कर पाते एंड इतनी अच्छी तरीके से हाइजीन मेंटेन नहीं कर पाते जितना कि पानी करता है। तो अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो ऑब्वियसली आपको वाइप्स जो हैं वो यूज़ करने पड़ेंगे, बट अगर आप वाइप यूज़ कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि सिर्फ अल्कोहल फ्री वाइप्स ही आप अपने बच्चों के लिए यूज़ करें। अगर आप कॉटन यूज़ कर रहे हैं तो कॉटन को आप हल्का से पानी में you know डुबो लीजिए, उसको हल्का सा वेट कर लीजिए, उसके बाद आप अपनी baby का डायपर एरिया जो है वो क्लीन करिए अगेन, ताकि हाइजीन यहाँ पे एब्सोल्युटली मेंटेन रहे। पॉइंट नंबर फाइव है कि आपको अपने बच्चों के डायपर एरिया को ड्राई होने देना है, सूखा सूखने देना है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि कई बार क्या होता है ना, हम बहुत जल्दी में होते हैं, फटाफट हमने साफ़ किया, जैसे भी साफ़ किया और फटाफट हमने उनको दूसरा डायपर जो है वो पहना दिया। आपको ये गलती तो बिल्कुल नहीं करनी है। अगर आपने उनको वॉश किया है, अगर आपके पास टाइम है, प्लीज़ उनके डायपर एरिया को थोड़ा सा हवा जो है वो लगने दीजिए। आप क्या कर सकते हैं, आप कॉटन को यूज़ कर सकते हैं या फिर वाइप्स को यूज़ कर सकते हैं या फिर टिश्यूज़ को यूज़ कर सकते हैं। तो ये इनमें से जो भी आपके लिए कंफर्टेबल है आप उसको यूज़ करके उस एरिया को थोड़ा सा टैप टैप करके पैड ड्राई भी कर सकते हैं, या फिर आप उनको खुला रहने दीजिए, हवा आने दीजिए, ताकि होगा क्या, एयर सर्कुलेशन जो है वो मेंटेन रहेगा। एंड बच्चों का जो स्किन होता है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, तो उसमें हवा लगना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पॉइंट नंबर फाइव है कि आपको अपने बच्चों के डायपर एरिया को ड्राई करने के बाद आपको उनके स्किन को मॉइस्चराइज करना है, मॉइस्चराइज़र लगाना है। वेल, दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे पेरेंट्स जो हैं वो गलती करते हैं, मतलब you know moisturising का जो प्रोसेस है, जो पार्ट है वो स्किप कर देते हैं। तो ये आपको बिल्कुल नहीं करना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है diaper rash से बच्चों को बचाने के लिए। तो यहाँ पे आपको यूज़ क्या करना है, आप चाहें तो baby के जो मॉइस्चराइजर्स आते हैं आप वो यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो लोशंस यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो नेचुरल मॉइस्चराइजर जैसे कि कोकोनट ऑयल हो गया या फिर ऑलिव ऑयल हो गया, आप वो यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो diaper rash क्रीम्स को भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो भी आपको यहाँ पे कंफर्टेबल लगे, आपको बच्चों को डायपर नेक्स्ट डायपर पहनाने से पहले सिर्फ हल्का सा उनके स्किन में जो है वो लेयरिंग करनी है, मॉइस्चराइजर लगाना है उसके बाद आपको अगला डायपर जो है वो पहनाना है। उससे होगा क्या, एक परत जो है वो बन जाती है, एक लेयर जो है वो बन जाती है बच्चों के डायपर या फिर स्किन के बीच में, जिससे अगेन अगर डायपर से कोई भी गीलापन अगर आता भी है तो वो बच्चों के स्किन तक कॉन्टैक्ट में नहीं होता। अगेन बच्चों को diaper rash यहाँ पे कम होता है। नेक्स्ट प्रिकॉशन भी यहाँ पे इक्वली इंपॉर्टेंट है कि बच्चों को बहुत ज़्यादा टाइट डायपर या फिर बहुत ज़्यादा लूज डायपर आपको नहीं पहनाना है। इससे होगा क्या, अगर आप अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा टाइट डायपर पहनाएंगे तो उनका स्किन जो है वो ब्रीद नहीं कर पाएगा, उसमें एयर सर्कुलेशन बिल्कुल नहीं रहेगा, अगेन गीलापन जो है वो बना रहेगा एंड अगेन बच्चों को उससे diaper rash होता है। अगर आप बच्चों को लूज डायपर पहनाएंगे तो उससे क्या होगा, अगर बच्चे सूसू करते हैं या फिर पी करते हैं तो वो लीक हो सकता है, बाहर निकलेगा, जो कि बच्चों के थाइज एरिया या फिर लेग एरिया तक भी जा सकता है। जैसा कि मैंने आपको बताया वो काफ़ी एसिडिक होता है, बच्चों के स्किन के लिए काफ़ी बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं होता है। तो यहाँ पे आपको लूज डायपर भी जो है वो पहनाना नहीं है। तो आपको राइट साइज़ ऑफ डायपर ही बच्चों के लिए ख़रीदना है। Again right size of diapers क्या होता है, diapers में जनरली आप देखेंगे वहाँ पे मेंशन्ड होता है कौन से एज के बच्चों के लिए आप diapers खरीद सकते हैं, कौन से वेट के हिसाब से आप बच्चों के लिए diapers खरीद सकते हैं, आपको उसी के हिसाब से ही diapers जो है वो खरीदने हैं। लास्ट प्रिकॉशन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि please give some diaper free time to your baby. फिर चाहे आप क्लोथ नैपीज़ को यूज़ कर रहे हैं या फिर फिर चाहे आप normal you know disposable diapers को यूज़ कर रहे हैं, बट डायपर फ्री टाइम देना बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, कोई भी चीज़ एक्सेसिव किसी के लिए भी अच्छा नहीं होता है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि आप अपने बच्चों को 24 आवर्स diapers में रख सकते हैं, नो not at all, वो बच्चों के लिए बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं होता है। आपको उनको स्किन को जो है वो ब्रीथ करने के लिए देना है, आपको उनको थोड़ा सा डायपर फ्री टाइम जो है वो देना है। आपको जो भी टाइम कंफर्टेबल लगे आप वो कर सकते हैं। मतलब अगर बच्चे खेल रहे हैं तो आप बच्चों को डायपर फ्री टाइम जो है वो दे सकते हैं, या फिर अगर आपने बच्चों को मसाज किया है तो मसाज के बाद आप अपने बच्चों को डायपर फ्री टाइम जो है वो दे सकते हैं। एटलीस्ट एक से दो घंटा दिन में आपको बच्चों को डायपर फ्री टाइम जो है वो देना ही है, ताकि उनका स्किन जो है वो ब्रीथ कर सके, उसमें हवा या फिर वेंटिलेशन जो है वो बनी रहे। एंड अगर बच्चों को बाई चांस कोई diaper rash की प्रॉब्लम आ भी गई हो तो वो टाइम बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। तो ये सारी कुछ ऐसी बातें थी जिसका ध्यान रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप अपने बच्चों के लिए डायपर यूज़ करते हैं, ताकि उनको diaper rash की प्रॉब्लम ना हो। अब बात करते हैं क्लोथ नैपीज़ के बारे में, जो कि अगेन बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा रिकमेंडेड होता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी अगर आप अपने बच्चों के लिए डिस्पोजेबल diapers नहीं यूज़ करना चाहते, आप क्लोथ नैपीज़ यूज़ करना चाहते हैं तो भी उसमें कोई भी बुराई नहीं है, बट वहाँ पे भी आपको कुछ बातों का जो है वो ख्याल रखना है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप अपने बच्चों के लिए क्लोथ नैपीज़ यूज़ कर रहे हैं तो हर एक पी के बाद आपको उनको चेंज करना ही पड़ेगा। गीलेपन में आप अपने बच्चों को क्लोथ नैपीज़ के साथ बिल्कुल मत छोड़िए। जैसे कि मैंने आपको बताया, पी एसिडिक होता है, अगेन बच्चों के स्किन के लिए अच्छा नहीं होता है। नंबर टू, अगेन यहाँ पे भी आपको हाइजीन का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। आप क्लोथ नैपीज़ को अच्छी तरीके से वॉश कीजिए ताकि उसमें जो जमा you know bacteria हो वो फटाफट निकल जाए, ताकि आप जब अगली बार सेम क्लोथ नैपीज़ को अपने बच्चों के लिए यूज़ करें तो वो बैक्टीरिया जो है वो बच्चों में ट्रांसफ़र ना हो।
अब हम बात करते हैं कि क्या हमारे बेटे AAYANSH को कभी भी diaper rash की प्रॉब्लम आई है, तो ऑफ कोर्स आई है। जब हम you know उसका डायपर चेंज करना भूल जाते थे या फिर कभी जो है वो मेरी आंख लग गई और मैंने उसका डायपर जो है वो टाइम पे चेंज नहीं किया, तो उसको diaper rash की प्रॉब्लम जो है वो हो जाती थी। तो हमें उसका डायपर जो है वो रेगुलरली चेंज करना पड़ता था ताकि उसका diaper rash की प्रॉब्लम जो है वो ना रहे। तो ये था आज का वीडियो बच्चों के diapers के बारे में। अगर आपका कोई भी सवाल हो या डाउट हो इस टॉपिक से रिलेटेड या आज के वीडियो से रिलेटेड, तो हमेशा की तरह आप मुझे कमेंट करके कभी भी पूछ सकते हैं। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो हमेशा की तरह आप मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। एंड दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। हम इसी तरह के वीडियोस आपके लिए बनाते रहते हैं। आप चाहें तो हमें फेसबुक एंड इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे अगेन हम आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो है वो डालते रहते हैं। अगर आप चाहते हैं कि किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे मैं आपके लिए वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी आपके लिए वो वीडियो बनाने के लिए। तो इसी के साथ दोस्तों मैं आज का वीडियो ख़त्म करती हूँ और मैं अमृता आपको मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन एंड टिप्स के साथ। तब तक के लिए दोस्तों happy parenting and bye bye.